ट्रेडर्स, आज हमें एक्सिस बैंक को ट्रेड करना था। अपने प्राइवेट ग्रुप में हमने मॉर्निंग में शेयर किया था एक्सिस बैंक हमें एग्जैक्ट इस लेवल से 923 एंड 922.65 के ऊपर हमें एक्सिस बैंक को बाई करना था। एक अच्छा ट्रेडिंग सेटअप, एक अच्छा trading scenario Axis bank morning से हमको दिखा रहा था, एक डाउन मूव। इसके बाद में इसने अपना डे हाई ब्रेक किया एंड डे हाई के साथ साथ हम प्रीवियस डे का हाई भी ब्रेक होकर प्राइस अगर अप साइड की तरफ सस्टेन हो जाता तो एक अच्छा खासा मूव, अच्छा खासा मूव इन द सेंस कि एक परसेंट प्लस से हम अच्छे खासा मूव का मतलब कि वन परसेंट प्लस का मूव हम इसके अंदर कैच कर सकते थे। बट जैसे ही प्राइस हमारे एग्जैक्ट रेजिस्टेंस लेवल पर पहुंचा, वहां से इसके अंदर एक मूव आया और पूरी तरह से ये स्टॉक साइड में। ऐसा भी नहीं कि ये स्टॉक ऊपर नहीं गया है तो ये नीचे ही कम से कम अच्छा खासा गिर जाए, बट नीचे भी नहीं गिरे, साइड वे हो गया। एक्सिस बैंक को ट्रेड करना था, ट्रेडिंग सेटअप मिला नहीं हमें, एंट्रीज के कंफर्मेशन मिले नहीं, इस वजह से कोई भी ट्रेड हम आज एग्जीक्यूट नहीं कर पाए। ये हमारी ऑर्डर बुक है, इसको भी देखिए रिफ्रेश कर देते हैं, एक भी ऑर्डर इसके अंदर नहीं है। And position book, so position book में भी एक भी ऑर्डर नहीं है। एक एनसीसी का ट्रेड आई थिंक हमने जो लास्ट किया था उसमें करीब इलेवन या ट्वेल्व थाउजेंड के अराउंड का प्रॉफिट हमारा चल रहा था, बट मार्केट वहाँ पर भी कुछ ऐसी थी कि ट्वेल्व थाउजेंड से काफ़ी कम प्रॉफिट हमने उसके अंदर बुक किया था। सो थैंक्स, ये हमारे कुछ ट्रेड थे, थैंक्स। एंड कल का जो हमारा ट्रेड एग्जीक्यूशन था उसे किसी रीज़न की वजह से हम कल पब्लिश नहीं कर पाए थे। सो कल के ट्रेड को आज हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे, पब्लिश करेंगे। Hello and welcome to the studio traders. Federal Bank को आज के दिन हमने ट्रेड किया था। इसके अंदर काफ़ी सारी चीज़ें हैं, जैसे कि एक मेन पॉइंट जो आज के दिन हम लोग देखेंगे, डे Time Frame पर अपनी एक इंपॉर्टेंट लेवल, किसी भी स्टॉक को, सिर्फ फेडरल को ही नहीं, किसी भी एक स्टॉक के अंदर अपनी एक इंपॉर्टेंट Candle किस तरह से फाइंड आउट करेंगे। जैसे यहाँ पर देखिए एक Candle हम अभी मार्क करते हैं, ये ब्लू वाली Candle, मैग्नेट्स ऑन कर लेते हैं। ओके, यहाँ पर देखिए जिस Candle को हमने मार्क किया उसकी वॉल्यूम कम है कंपेरेटिवली उसकी लास्ट Candle से। एक्चुअली ये हमारा डिक्रीजिंग लोस का मेथड है। यहाँ पर देखिए वॉल्यूम्स कम हो रही हैं, इसके पहले की जो वॉल्यूम है ये ज़्यादा थी, यहाँ पर वॉल्यूम्स नीचे की दिशा में गिर रही हैं। इससे ये अंदाज़ा लगाया जाता है कि प्राइस अप साइड की तरफ जाते हुए नीचे की तरफ जब गिरा है तो ये एक रेजिस्टेंस की तरह काम करता है, मतलब ऊपर से नीचे की दिशा में कोई प्राइस आया तो कहीं ना कहीं उसके अंदर सेलिंग्स हुई होंगी। तो यहाँ पर अब इसके पीछे जाकर के अगर हम लोग डेटा रीड करें तो वहाँ पर भी हम देखेंगे कि प्राइस एक्चुअली उस पॉइंट पर जाने के बाद में वहाँ से नीचे की तरफ गिरा था। जैसे कि देखिए एक तो ये एरिया बन गया, ये वाला, ये वाला पॉइंट दो बार, और लास्ट ट्रेडिंग सेशन में भी प्राइस वहीं से नीचे की दिशा में आया। और आज भी एक एक चीज़ समझने की कोशिश करेंगे कैसे हमने प्राइस को रीड किया, डे Time Frame पर अपनी एक इंपॉर्टेंट Candle किस तरह से निकालते हैं और लोअर Time Frame पर आ, किस तरह से प्राइस को रीड करते हैं और कैसे हमने आज के ट्रेडिंग सेशन में फेडरल बैंक को ट्रेड किया था, कैसे हमने उसको रीड किया था। तो एक एक चीज़ समझने की कोशिश करेंगे। बहुत लोअर Time Frame पर देखिए ये हमारी एक रेंज बन रही है। कल प्राइस यहाँ से नीचे की दिशा में गया और वहीं क्लोज हो गया, और आज प्राइस क्या किया था ना, हमारी रेंज के ऊपर में जाकर के देखिए यहाँ पे कल गिर गया। कल आज के दिन इसने यहीं से अपनी ओपनिंग दी, सपोर्ट बनाया और इस सपोर्ट के बाद में यहाँ से नीचे की तरफ गिर गया। So open and close price, इन दोनों की कास्टिंग किस तरह से की जाती है, कैसे हम लोग इसको एनालाइज करते हैं, कैसे जजमेंट किया जाता है, हम लोग बाइंग करेंगे, सेल करेंगे, इन सारी चीज़ों को देखेंगे। दूसरी चीज़, फेडरल बैंक को आज हमने सिलेक्ट कहाँ से किया, किस स्कैनर से सिलेक्ट किया, उस चीज़ को भी देखेंगे। इसके बाद अपनी ट्रेड बुक ओपन कर लेते हैं। सो एक एक चीज़ देख लेंगे ट्रेड बुक में, क्वांटिटीज़, एंट्री प्राइस हमारा सो, यहाँ पर ऑर्डर बुक ओपन करते हैं। सो ऑर्डर बुक में आप देखोगे टोटल जो क्वांटिटीज़ हमारे पास 3590 क्वांटिटीज़ के साथ ये ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किया था अपना। एंट्री जो हमने इसके अंदर ली थी 140.85 की हमारी एंट्री थी। ये सारा का सारा हमारा क्वांटिटीज़ हैं और ये प्राइस वगैरह हैं जो स्टॉप लॉस ऑर्डर और टारगेट वगैरह लगाए थे। पेज को एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। सो, यहाँ पर देखिए एंट्री जो हमने अपनी ली थी 140.85 की हमारी एंट्री थी। 141 पॉइंट लगभग 85 पैसे का हमारा स्टॉप लॉस था और 137.40 पर सारी क्वांटिटीज हमने एग्जिट मार दी थी। सो ओवरऑल ये अपना ट्रेड था आज का। एक बोला जाता कई सारे ट्रेड जो हमने किए हैं, कई सारे ट्रेड्स थोड़ा सा रिस्की हमको लगते हैं। पोजीशन बुक में आप देखोगे ओवरऑल जो आज का प्रॉफिट है, बगल में अपने मोबाइल का स्क्रीनशॉट भी हम लगा देंगे। So twelve thousand three hundred eighty five rupees का लगभग का प्रॉफिट था। अभी जो एक चीज़ हम बोल रहे थे कि कई सारे जो ट्रेड्स का एक्सपीरियंस रहता है थोड़ा सा हार्ड रहता है। आज का जो एक्सपीरियंस था ट्रेड का फेडरल बैंक का बहुत स्मूथ ट्रेड था। मतलब डे Time Frame पर ही बहुत सारी चीज़ें हमें कंफर्म हो गई थी कि प्राइस ने क्यों अपने लेवल के ऊपर ओपनिंग वापस चलेंगे भी चार्ट्स के ऊपर, तब समझने की कोशिश करेंगे। जितने भी ट्रेड हमने आज तक एग्जीक्यूट किए सभी का एक्सपीरियंस अपना अलग रहा है, जिसमें से फेडरल बैंक बहुत अच्छा सेटअप इसने दिखा दिया। हायर Time Frame पर ही बहुत सारी चीज़ें कंफर्म, हमें जो कंफर्म थी कि मे बी चांस है कि मे बी आज ही गिर जाएगा, अच्छा मूव हमें दिखाएगा। सो ट्रेड किया। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा और जो भी अभी हम कोशिश करेंगे आपको समझाने की, बताने की, उसमें कोई भी डाउट रहता है तो आप कमेंट बॉक्स में हमसे क्लियर कर सकते हो। अदरवाइज अगर कोई एडवाइस है आपकी सो वो भी आप अपने कमेंट बॉक्स में छोड़ सकते हो। थैंक्स एंड स्टार्ट करते हैं अपना ये आज का एजुकेशनल वीडियो। बहुत कॉन्सेंट्रेशन के साथ इस चीज़ को समझने की कोशिश कीजिएगा। किसी भी स्टॉक को आपको ट्रेड करना है डेली बेस पर हम जितने भी ट्रेड अपने पब्लिश करते हैं, एग्जीक्यूट करते हैं, एक एक रीज़न हम उसका आप लोगों के साथ शेयर करते हैं, समझाने की कोशिश करते हैं। फेडरल बैंक है जैसे, अभी तक कई सारी चीज़ें हमने आपको बताई हैं। लाइक आप ऐसे समझ सकते हो किसी भी स्टॉक को अगर आपको ट्रेड करना है तो उसमें सबसे पहले में क्या करना होता है कि दो टाइम फ्रेम्स लेने पड़ते हैं एक्स्ट्रा कन्फर्मेशंस के लिए, कि एक तो हमें कन्फर्मेशंस डे Time Frame पर मिल जाए कि प्राइस अपने सपोर्ट पर है, यहाँ से अगर ये सपोर्ट ब्रेक कर रहा है तो डाउन साइड की तरफ में गिर सकता है। दूसरा, अब जैसे ही प्राइस हमारा डे Time Frame के अपने इस लेवल पर आ गया, हम इसको डिवाइड कर देते हैं दूसरे पार्ट, मतलब जिसका सेकंड पार्ट हो गया, सेकंड फेज अपना लोअर Time Frame का। अब लोअर Time Frame पर भी हमें यहाँ पर अपने प्राइस एक्शन चाहिए होते हैं। डे Time Frame पर यहाँ से वीकनेस हमें शो हो रही, अब यही वीकनेस हमें चाहिए लोअर Time Frame के ऊपर। ये होता है दो टाइम फ्रेम्स के ऊपर कंफर्मेशंस लेना, पहली चीज़। दूसरा, डे Time Frame पर अपने लिए एक इंपॉर्टेंट Candle फाइंड करनी होती। कोई भी स्टॉक आप ट्रेड करो आपको एक इंपॉर्टेंट Candle चाहिए ही होगी। अब जैसे आज हमने फेडरल बैंक को ट्रेड किया, फेडरल बैंक को भी ट्रेड करने के लिए हमें चाहिए एक इंपॉर्टेंट Candle जहां से हम प्राइस की रीडिंग अपनी स्टार्ट कर सकें, जहां से हमें रिलायबिलिटी मिले Candle से Candle को मैच करें। प्राइस हमारा अप साइड की तरफ जा रहा है, यहां से प्राइस ने क्या हुआ, अप मूव तो दिखाया बट वॉल्यूम्स कम हो गए। अभी जैसा हमने बताया कि वॉल्यूम्स गिरी हुई हैं, यहाँ पर इसने एक हाई लगाया, वॉल्यूम्स इस जगह पर गिर गई। इसका मतलब ये हुआ कि प्राइस तो हमारा अप साइड की तरफ जा रहा था बट वॉल्यूम्स नीचे की दिशा में आ गई थी। एक कॉमन ट्रेडर या इन जनरल लैंग्वेज हम ये बोलते हैं कि ये एक डाइवर्जन है, प्राइस अप साइड की तरफ जा रहा है, वॉल्यूम नीचे की तरफ गिर रही है, मतलब कि कहीं ना कहीं एक रेजिस्टेंस पॉइंट है।
अब अगर प्राइस को ऊपर की दिशा में कंटिन्यूटी लेकर के आनी है, ऊपर की दिशा में जाना है, तो प्राइस को इस रेंज को ब्रेकआउट करना पड़ेगा। डिपेंड करता है प्राइस तभी बुलिश होगा जब प्राइस हमारा अप साइड की तरफ ये ब्रेक हो जाएगा। और अगर इस लेवल से प्राइस हमारा रिजेक्ट हो रहा है, जब जब प्राइस हमारा अप साइड की तरफ जा रहा है रिजेक्ट हो रहा है, जब जब अप साइड की तरफ जा रहा है रिजेक्ट हो रहा है, जब जब अप साइड की तरफ जा रहा है रिजेक्ट हो रहा है, इसका क्या मतलब होता है कि ये एक रिजेक्शन का एरिया है। जिस मेथड के अकॉर्डिंग हमने आज का ये स्टॉक अपना ट्रेड किया था डिक्रीजिंग लोज, इसके दो वीडियोस अगर हमें सही से याद हैं तो दो वीडियोस हमने आप लोगों के साथ शेयर किए और काफ़ी सारे ट्रेड एग्जीक्यूट करके दिखाए हैं। उसके थ्रू ही समझिएगा कि जब प्राइस हमारा अप साइड की तरफ जा रहा है, क्योंकि अभी तक जो एक कॉमन चीज़ हमने देखी थी इसने एक भी ओपनिंग अप साइड की तरफ नहीं दी थी। ओपनिंग हमेशा प्राइस के नीचे हो रही है और प्राइस ऊपर की दिशा में जाने के बाद में वापस नीचे गिर जा रहा है। ये एक तरह का ऑब्जर्वेशन होता है। कोई भी चार्ट जब आपके पास है तो आप उसको रीड कैसे करते हो, आप उसको ऑब्जर्व कैसे करो। अब फेडरल बैंक है, फेडरल बैंक को हमने कैसे सिलेक्ट किया, देखिए ये सारी चीज़ें बाद में। फेडरल बैंक के लिए आप सीधे चले आओ फटाफट स्टॉक स्क्रीनर पर, यहाँ पर चले, काफ़ी सारे स्टॉक्स थे। अब यहाँ पर देखिए हम एन कॉलम को प्री मार्केट ओपनिंग सेशन में इसके अंदर वॉल्यूम्स के हुए थे ब्रेकआउट। एन कॉलम में जाकर के आप जेड टू ए कर दो, सीधे देखिए यहाँ पर फेडरल बैंक आपका निकल आया है। यहाँ पर देखिए फेडरल बैंक निकल आया है, ये फिफ्थ पोजीशन का स्टॉक है। ऐसे तो ये सेवन है बट एक दो तीन चार ये पाँच, फिफ्थ पोजीशन का अपना स्टॉक है फेडरल बैंक। ये भी सारे स्टॉक्स आए हुए थे अपने पास। प्राइस एक्शन हमें समझ में नहीं आया इसके अंदर, सो हमने इनको इग्नोर कर दिया। फेडरल बैंक हमें सही लगा, एक सही लेवल पर दिखाई पड़ा, सो हमने फेडरल बैंक को ट्रेड किया। ए बी सी तीन तरह की टोटल कैटेगरीज के आपको इसके अंदर स्टॉक्स मिलेंगे। जनरली जब आप लोग ट्रेड करना तो कोशिश करना एक कैटेगरी के ही स्टॉक्स को ट्रेड किया जाए। बी और सी कैटेगरी के स्टॉक्स को ट्रेड करने के लिए थोड़ा सा टेक्निकल स्ट्रांग होना चाहिए। क्लास में जब सारी चीज़ें डिस्कस होती हैं तो एक पूरा प्रोसेस होता है वो, तो वहाँ पर बहुत ईजिली सारी चीज़ें समझ में आ जाती हैं। लेकिन अभी हम आपसे डायरेक्ट रिकमेंड नहीं कर सकते कि आप ए कैटेगरी, सी कैटेगरी और बी कैटेगरी को भी आप ट्रेड करो। जैसे ये देखिए ए सी बी इतनी सारी कैटेगरीज हैं, तो कोशिश करना कि ए कैटेगरी को ही आप ट्रेड करो, अच्छा वॉल्यूम भी आता है और टेक्निकल्स भी यहाँ पर फॉलो होते हैं। वापस चलते हैं चार्ट के ऊपर। अब फेडरल बैंक है, देखिए इसके अंदर मैं एक चीज़ क्या समझा रहे थे कि प्राइस जब जब हमारा अप साइड की तरफ गया, यहाँ से इसने मूवमेंट डाउन साइड की तरफ दिखा, ये गिर गया है। आज के सेशन में, अब इससे पहले भी देखिए यहाँ से विक बनी, प्राइस हमारा नीचे चला गया, फिर से प्राइस विक बना रहा है और विक बना करके नीचे की दिशा में गिर जा रहा है। आज नया क्या हुआ फेडरल बैंक के अंदर, प्री मार्केट ओपनिंग सेशन में इसके अंदर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए, जिस वजह से ये स्टॉक अपने पास आया। दूसरा, जिस रेजिस्टेंस के ऊपर अभी तक इसने ओपनिंग नहीं दी थी, आज उस रेजिस्टेंस के ऊपर जाकर के इसने ओपनिंग दे दी। अब अगर प्राइस ने अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक किया है तो क्या करना होगा, लोअर Time Frame पर अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक करना होगा या फिर 915 की कैंडल को हाई की तरफ ब्रेक करना होगा, तो ये स्टॉक ऊपर की तरफ जा सकता है। क्योंकि जिस रेजिस्टेंस को आज इसने वॉल्यूम के साथ ब्रेक किया, इसको कई दिन, कई दिन से ब्रेक नहीं किया गया है, बट आज प्राइस ने ऊपर की दिशा में ही क्लोजिंग कर दी, सॉरी ओपनिंग कर दी मॉर्निंग की। अब यहाँ से क्या होना चाहिए, अगर ये स्ट्रांग है तो फिर इसको ऊपर जाना चाहिए, बट ऊपर जाने के बजाय वापस से प्राइस उसी रेंज में री एंटर करने की कोशिश कर रहा है। अब ये 915 की कैंडल प्राइस यहाँ से वापस नीचे की दिशा में आने लगा, इसने थोड़ा बहुत कंसोलिडेशन यहाँ से दिखाया और फिर से प्राइस नीचे की दिशा में आ गया। इस तरह से हमने देखा कि हायर Time Frame पर हमें जो चीज़ समझ में आई कि प्राइस अपने रेजिस्टेंस को एज अ सपोर्ट रिएक्ट कर रहा है आज के दिन में, अगर ये सही जगह पर हमको पकड़ में आ जाता और मूवमेंट हमें अगर इसने डाउन साइड की तरफ दिखा दी तो अच्छा मूव देखने को मिल जाएगा। अब चलते हैं फेडरल बैंक में। फेडरल बैंक में देखिए हमने क्या किया, हमारी जो इंपॉर्टेंट Candle है, एक इंपॉर्टेंट Candle आपको कैसे फाइंड करनी होगी, कोई भी रेजिस्टेंस पॉइंट, एक रेजिस्टेंस एक सपोर्ट है ना। प्राइस हमेशा क्या करता है, रेजिस्टेंस नीचे की दिशा में या फिर सपोर्ट से ऊपर की दिशा में। अब ये ड्राइंग्स वगैरह करना सब बहुत आसान होता है, चार्ट बन जाने के बाद में हम आपको समझा सकते हैं कि ये रेजिस्टेंस है, प्राइस यहाँ से नीचे गिर गया, सपोर्ट है, यहाँ से प्राइस ऊपर चला गया। लाइव मार्केट में आप ये सब करके देखो तब समझ में आता है। बहुत एक तरह से मेंटल लेवल पर बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एक्सरसाइज करनी पड़ती है ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले, तब जाकर के कोई एक आ, बोल सकते हैं कि एक्सपेक्टेड लेवल हमारे पास निकल के आता है हंड्रेड परसेंट, तब भी नहीं आता है। ये चीज़ हम आपसे इसलिए डिस्कस कर रहे हैं क्योंकि जिस भी स्टॉक का आपको लेवल निकालना है, आपको एक एक्सपेक्टेड रेजिस्टेंस पॉइंट फाइंड करना है। कोई भी एक रेजिस्टेंस पॉइंट फाइंड कर लो, देखो कि आपने जो लेवल, अब जैसे आपने ये लाइन है, हमने आपको बोल दिया कि डिक्रीजिंग लोस के थ्रू आपको एक Candle निकालनी है, तो हमने क्या किया कि डिक्रीजिंग लोस की Candle का जो हाई है हमने उसको मार्क कर लिया और हम देख रहे हैं कि प्राइस अब यहाँ से रिजेक्ट, रिजेक्शन हमें शो कर रहा है। जब जब प्राइस हमारा इस लेवल पर आ रहा है, हमने बिना कुछ देखे, इवन यहाँ तक कि टेक्निकल चलिए अगर हम कुछ फॉलो करते हैं तो टेक्निक्स को देखते हुए हमने कुछ लेवल अपने आइडेंटिफाई कर लिया। अब देख रहे हैं कि जो लेवल हमने आइडेंटिफाई किया है मार्केट उसको कितना रिस्पेक्ट कर रहा है। ऐसा तो नहीं है कि आपने जो लेवल्स आइडेंटिफाई किए हैं प्राइस उसको ऊपर की तरफ भी ब्रेक कर रहा है, नीचे भी ब्रेक कर रहा है, ऊपर भी ब्रेक कर रहा है, नीचे भी ब्रेक कर रहा है, तो ये लेवल फिर अपना बेकार हो जाएगा। हमारे लिए वो लेवल सही है। या फिर अगर हमें कोई भी एक इंपॉर्टेंट Candle निकालनी है, डे Time Frame पर हो, इवन लोअर Time Frame पर हो, लेवल ड्रॉ करने के बाद में हमें ये चीज़ देखनी पड़ेगी कि प्राइस उस लेवल को रिएक्ट किस तरह से कर रहा है। बहुत अच्छी तरह से, बहुत कॉमन वे में बेसिक स्ट्रक्चर्स के साथ में प्राइस आपके लेवल को फॉलो करता है, वो लेवल आपका होता है सही, आप उस Candle को अपनी इंपॉर्टेंट Candle मान सकते हो। मान के चलिए हमने डिक्रीजिंग लोस के अकॉर्डिंग अपनी कोई भी Candle, कोई भी लाइन डाल दी अगर चार्ट के ऊपर और प्राइस उसको नहीं फॉलो कर रहा है, प्राइस उसको ऊपर नीचे ऊपर नीचे दोनों ही दिशाओं में लगातार ब्रेक कर रहा है, ऊपर वापस से फिर नीचे गिर जा रहा है, फिर से ऊपर फिर नीचे। यहाँ पर क्या हो रहा है ना कि प्राइस आपकी लाइन को फॉलो नहीं कर रहा है, फॉलो किसको कर रहा है, ये देखिए ये एरिया बना हमारा। इस तरह से हमें क्या समझ में आया कि वो Candle, वो इंपॉर्टेंट Candle जिसका हाई अगर हम मार्क करें तो उस लेवल पर प्राइस हमारा रिजेक्शंस शो करे, ये बनती है हमारी इंपॉर्टेंट Candle. मार्क करने के बाद में प्राइस का बिहेवियर आपके लेवल के पास में किस तरह से हो रहा है, कैसे मार्केट कर रही है, ये समझने वाली चीज़ होती है। कई सारी टेक्निक्स भी हैं इसके ऊपर, बहुत सारी प्रैक्टिस, एक पूरे प्रोसेस में जब सभी लोग आते हैं ना तो समझ में आता है फिर किस तरह से इसको हम लोग और आसान बना सकते हैं। फेडरल बैंक के एग्जाम्पल के लिए देखिए, जैसे यहाँ पर हमने डिक्रीजिंग लोस के अकॉर्डिंग अपना ये एरिया मार्क कर लिया, ठीक, इस Candle को मार्क किया था ना, और वॉल्यूम्स को ओपन कर लेते हैं। डिक्रीजिंग लोस के अकॉर्डिंग हमने ये लेवल अपना मार्क कर लिया। अब देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, प्राइस अप साइड में ये एरिया है, हम लोग इसके पीछे के भी प्राइस एक्शंस देख सकते हैं कि आप, आपने जो लाइन ड्रॉ की है उस लाइन पर पीछे के प्राइस एक्शंस किस तरह के हुए, मतलब पास्ट में मार्केट ने आपके 141 के लेवल को किस तरह से रिएक्ट किया है। यहाँ पर भी इसने रेजिस्टेंस ही लिया है। प्राइस जब अप साइड की तरफ गया तो देखिए वॉल्यूम्स इसने गिरा दिए, वॉल्यूम्स गिरा दिए और यहाँ से फिर से इसने रेजिस्टेंस बना लिया। फिर देखिए प्राइस हमारा ऊपर की दिशा में जाने की कोशिश कर रहा है, फिर से नीचे गिर रहा है, फिर से ऊपर की दिशा में जाने की कोशिश कर रहा है, फिर नीचे गिर रहा है, है ना। अभी तक देखिए कॉमन चीज़ एक जो नहीं हुई थी, प्राइस ने अभी तक अप साइड की तरफ अपनी ओपनिंग नहीं दिखाई थी। 141 कब से, काफ़ी दिन से देखिए अभी तक इसने इस लेवल के ऊपर ओपनिंग नहीं दिखाई, आज पहली बार इसने ओपनिंग दिखाई ऊपर की दिशा में। अब क्या लग रहा है आपको, अगर ये स्ट्रांग है, अगर आपका रेजिस्टेंस लेवल वाकई में फेडरल बैंक को ब्रेक करना है तो इसे ऊपर की दिशा में निकलना होगा, ये नीचे क्यों आएगा, क्यों ही आएगा? अब सारे सवालों के आंसर जो हमको मिलते हैं वो मिलते हैं लोअर Time Frame के अंदर, कि लोअर Time Frame पर प्राइस ने किस तरह के रिएक्शन दिखाया है। वॉल्यूम्स देखिए यहाँ पर किस तरह की बन रही हैं, प्राइस हमारा नीचे की दिशा में जा रहा है, वॉल्यूम्स गिर रही हैं। यहाँ पर देखिए वॉल्यूम का हो गया ब्रेकआउट। डे की फर्स्ट ग्रीन का इंपॉर्टेंस जो है ये हमने पहले ही आपको बताया हुआ कि क्या इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपके लोअर Time Frame के प्राइस एक्शंस में और रीडिंग में। सो, उस ग्रीन वाली कैंडल का ब्रेकआउट प्राइस ने हाई वॉल्यूम के साथ नीचे की दिशा में कर दिया, ठीक है। अब ये अपनी 141 ये डे Time Frame का लेवल है। यहाँ पर मार्केट ने क्या किया, एक ओपनिंग इस जगह पर दिखाई और ओपनिंग के साथ साथ प्राइस हमारा सीधे नीचे की दिशा में गिर गया। अपोजिट सोचिए, प्राइस को अगर ऊपर की दिशा में जाना है तो इसके मूवमेंट हमें डाउन साइड के क्यों दिख रहे हैं? फिर तो इसे 915 का हाई ब्रेक करना होगा, यहाँ पर रेजिस्टेंस बना करके इस वाले रेजिस्टेंस को ब्रेक कर देना होगा। चार्ट को रीड करना है तो ये सब कुछ करना मस्ट है, इसकी तो प्रैक्टिस होनी ही चाहिए, ये कुछ बहुत टफ नहीं है। जितनी भी हम एनालिसिस करें हमें इतना टाइम थोड़ी ना लगता है एनालिसिस करने में, वो फटाक से हो जाती है, वो देखते ही समझ में आ जाता है। हाँ, जब हम समझा रहे हैं तो मे भी हो सकता है कि इसके ऊपर आपको लगे अरे इतनी सारी एनालिसिस है, कैसे होगी, क्या होगी, कर भी पाएंगे नहीं कर पाएंगे। प्रैक्टिस में जब आते हो ना, चीज़ें जब समझ में आने लगती है तो बहुत आसान हो जाता है, बहुत ईजी हो जाता है, कोई भी कर सकता है, बस कंसिस्टेंटली प्रैक्टिस चाहिए। आज एक सिस्टम, कल दूसरा सिस्टम, आज ये डेरिवेटिव ट्रेड कर रहे हैं, कल हम क्रिप्टो ट्रेड कर रहे हैं, फिर हम स्टॉक, ऐसे चेंज करते रहोगे तो फिर समझ नहीं पाओगे। आपका सेगमेंट तक तो फिक्स नहीं है, आपकी स्ट्रेटजी क्या फिक्स होगी? फिक्स जब तक फिक्स नहीं होगा सिस्टम तब तक फिर मज़ा नहीं आएगा। फिक्स करके रखो और बस कंसिस्टेंटली प्रैक्टिस करते जाओ, बाकी सब कुछ आप मार्केट के ऊपर छोड़ दो। मार्केट बहुत अच्छा रिजल्ट देती है, बस मार्केट के अकॉर्डिंग चलो। अब यहाँ पर 915 के ऊपर अगर मार्केट को निकलना है, यहाँ से अप साइड की तरफ जाना है तो इसको ऊपर की दिशा में निकलना होगा। बट देखिए प्राइस क्या कर रहा है, लोज ब्रेक हो रहे हैं यहाँ पर। देखिए सबसे पहली मदर कैंडल कौन सी बन रही है, ये वाली है ना, ये ग्रीन वाली कैंडल। हमने बोला था ना अभी फर्स्ट ग्रीन कैंडल बनी, इसके बाद में देखिए ये एक मदर कैंडल फॉर्म हो गई। प्राइस ने क्या किया, हमारी इस मदर कैंडल के नीचे क्लोजिंग कर दी विद हाई वॉल्यूम, ज़्यादा वॉल्यूम के साथ में। फिर प्राइस देखिए ऊपर की दिशा में जा रहा है, बट इसके अंदर वॉल्यूम्स लेस होती चली जा रही है। अगेन देखिए यहाँ पर वॉल्यूम इंक्रीज हुई, मतलब क्या है समझते जाइएगा, बाइंग की वॉल्यूम आई है हमारे पास ये वाली। सो यहाँ से क्या करना चाहिए, अब फिर से अगर बायर्स आ रहे हैं तो बायर्स प्राइस को ऊपर की दिशा में लेकर के जाए, बट इस कैंडल के हाई के पास से देखिए फिर प्राइस हमारा रिजेक्ट हो गया नीचे की दिशा में, है ना, एक हाई बना हमारा और वहाँ से फिर रिजेक्शन आपको देखने को मिले इस जगह से।
अब ये हमारा एक हाई बन गया, हाई इन द सेंस कि ये एक रेजिस्टेंस बन गया। अब देखिए अभी से समझ में आ रहा है ना कि यहाँ पर एक मदर Candle फॉर्म हुई और उस मदर Candle के नीचे वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट। इसके बाद में फिर से यहाँ पर जो हमारी वॉल्यूम आई है ये बार्स की वॉल्यूम यानी कि एक पॉजिटिव वॉल्यूम आई है, और इस पॉजिटिव Candle का अगर हम हाई मार्क कर लेते हैं तो फिर प्राइस हमारा इस हाई के ऊपर भी देखिए क्लोजिंग नहीं दे पाया है, वहाँ से इसने रिजेक्शन दिखा दिया विद हाई वॉल्यूम। वॉल्यूम्स बहुत अच्छा रोल प्ले करते हैं। इसके बाद में प्राइस ने हमारी इस Candle के अंदर देखिए कितनी देर तक ट्रेवलिंग की है। क्या इस Candle को हम लोग एक मदर Candle मान सकते हैं? Technically it's not a mother candle, क्योंकि इस Candle ने अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट दिखा दिया था। हालांकि एक रिजेक्शन है, बट टेक्निकली हम इसको मदर Candle नहीं मान सकते। लेकिन अगर हम अपने एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग चलते हैं, अब जितनी भी कैंडल्स अभी तक हमने देखी, ये भी Candle एक मदर Candle की तरह ही रिएक्ट कर रही है। ब्रेकआउट के वक्त ही हमने यहाँ से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया था। एंट्री, स्टॉप लॉस, टारगेट वगैरह सब कुछ हमने आपको बताए ही थे, एंट्री हमने आपको बताई ही थी। ग्रीन वाली Candle का जस्ट लो पॉइंट हमारा एंट्री पॉइंट बना था। जब आप इसका लो देखोगे तो एग्जैक्ट 140.85 यही अपना एंट्री का एरिया बना था। प्राइस जैसे ही इसको नीचे की दिशा में गिराने लगा, ब्रेक करने लगा, तो यहाँ पर अपना ट्रेड हमने एग्जीक्यूट कर दिया था इसको। और आप जब लोअर Time Frame पर देखोगे, थ्री मिनट्स के Time Frame पर, यहाँ पर देखिए आपको बहुत सारे मूवमेंट दिखाई पड़ेंगे। एक ये प्राइस ऊपर की दिशा में गया, नीचे की तरफ ब्रेकआउट, फिर से रिट्रेसमेंट। एक यही पॉइंट बना था जहाँ पर हम लोगों ने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया था। स्टॉप लॉस जब हमने लगाया था एक सौ इकतालीस रुपये सत्तर पैसे का, जस्ट इस ग्रीन वाली Candle के हाई पर हमने अपना स्टॉप लॉस रख दिया। सो मेरी मास्टर Candle मतलब लोअर Time Frame पर हमारी ये वाली Candle एक इंपॉर्टेंट Candle बनी थी। चाहे हायर Time Frame हो चाहे लोअर Time Frame हो, एक कोई भी Candle अगर आपको फाइंड करनी है, बेसिकली मतलब सबसे इंपॉर्टेंट तो होता है, होता है डे Time Frame के ऊपर। डे Time Frame के ऊपर ज़रूरी है अपनी एक इंपॉर्टेंट Candle फाइंड कर लेना। अब फेडरल बैंक है, फेडरल बैंक के अलावा अगर हम कोई स्टॉक अपना देखते हैं, जैसे ये तो नहीं, एप्पल, ये सब प्री मार्केट के सेशंस चल रहे हैं। अब यहाँ पर देखिए, इसके अकॉर्डिंग अगर देखें तो आरती इंडस्ट्रीज़ के अंदर हमारे पास एक जो Candle इंपॉर्टेंट बन करके आ रही है वो ये वाली Candle है। इस Candle के लो को जब हमने मार्क किया था, क्योंकि आरती इंडस्ट्रीज़ को भी थोड़े दिन पहले भी हमने ट्रेड किया था, सो यही Candle मेरी एक इंपॉर्टेंट Candle बन के आ रही है एज अ सपोर्ट। जब जब प्राइस इस वाली लाइन पर टच करेगा ये मेरी एक रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा और हम इसी लेवल से अपना कोई भी ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे क्योंकि सपोर्ट एरिया है। सो हमारे लिए इंपॉर्टेंट Candle बन जाती है ग्रीन वाली Candle. कोई भी एक और दूसरा स्टॉक जैसे ए बी कैपिटल है, हमने कहा ना कि जब आप फाइंड करने लग जाओगे, इतना टाइम नहीं लगता फाइंड आउट करने में जितना आप एक चैप्टर समझाने में हम लगा रहे हैं, वो जस्ट आपको देखते ही समझ में आ जाएगा। अब इसके अकॉर्डिंग अगर हम चलें तो ये ग्रीन वाली Candle देखिए, ये ग्रीन वाली Candle मेरी इंपॉर्टेंट Candle बन जाएगी, है ना। अब जितनी भी रीडिंग करनी है सारी की सारी आप इस वाली Candle के लो से करोगे कि देखिए प्राइस आपके लो को किस तरह से रिस्पेक्ट कर रहा है। जिस दिन से इसने यहाँ पर क्लोजिंग की तब से देखिए प्राइस ऊपर की दिशा में नहीं जा पाया है ना। एक अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी है आपके पास 149.80, यहाँ पर जैसे ही प्राइस आए आप ट्रेड मारो, लोअर Time Frame पर अपने कंफर्मेशन लो, ट्रेड मारो।
छोटी छोटी चीज़ें हैं, जस्ट गौर करो, ध्यान करो, कंसंट्रेशन के साथ में रीडिंग स्टार्ट करो तो सब कुछ होने लगेगा। वही चीज़ फेडरल बैंक के अंदर एंट्री स्टॉप लॉस के लिए हमने ये वाला पॉइंट यूज़ किया। बाकी ट्रेड काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट इसके अंदर लगभग कितना पंद्रह सोलह पंद्रह सोलह हज़ार के आसपास का प्रॉफिट दिख रहा था। सो यहाँ कहीं प्राइस था हमारा जहाँ पर अपना हम लोगों ने अपना प्रॉफिट बुक किया था, इसी के पास में शायद बुक किया था कहीं। सो ओवरऑल फेडरल बैंक के पीछे के एनालिसिस मार्किंग्स ये थी जो भी हमने आपको क्लियर की। वीडियो अगर आपको नॉलेजेबल लगा हो तो ज़रूर से ज़रूर वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा और अगर चैनल पर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बहुत सारी मेहनत लगती है इस तरह से वीडियो बनाने में, समझाने में। आप कहीं पर भी चले जाओ, कोई भी इस तरह से अपने ट्रेड्स को एनालाइज नहीं करेगा। जस्ट वो ऊपरी सतह होगी कि ये ट्रेंड लाइन ब्रेक हो गई, ये हमारा क्रॉस ओवर हो गया, जो भी है। Okay, so thanks, good bye and we will meet again.